हेलो दोस्तों आज हम आचुके हैं क्लास नमबर है हमारी 4640 HTML जिसके अंदर हम जावा स्क्रिप्ट की सायता से आज हम आपको सिखाएंगे के फाइंड दा लेंथ ओफ इस्ट्रिंग के अंदर जो हम कोई भी नाम देंगे उसको किस तरीके से वो फाइंड करके बताएगा कि इ 10th space को भी काउंट करता है तो आज हम प्रोग्राम के अंदर जा करके यह चीज आपको सिखाने वाले हैं तो सबसे पहले इस वीडियो को इस चैनल को सस्क्राइब पर लिए बेल आकन पर इस कर लिए जिससे हमारी नोटिफिकेशन सबसे पहले आ जाएगी और इस वीडियो क तो लाइक एंड शेयर एंड कमेंट कर दीजे फड़ापाट फिर चलते हैं ग्लास के अंदर तो सबसे पहले हमें यूज करना होगा क्या नॉटपैट नॉटपैट में जो प्रोग्राम बनाएंगे फिर उसके बाद देखेंगे कि प्रोग्राम किस तरीके से काम करेगा ठी इसका find the length of string के अंदर किस तरीके से length को ना पा जा सकता है तो सबसे पहले हमारा html तो open है html को हमने close कर लिया और जो background color की हमारी ये coding है अब चलते है man coding के अंदर इसमें क्या करते हैं सबसे पहले हमें body का use करना पड़ेगा तो हमने यहां से क्या ले लिया body function body tag ले लिया sorry और body tag को यहां से हमने slash के द्वारा body tag को हमने यहां से close कर लिया ठीक है इसके बाद फिर body के अंदर space देना है अब यहां पर हमें क्या करना है क्योंकि जो function हम उपर ले रहे हैं उसको हमें दिखाना पड़ेगा कि किस का program हम यहां पर बना रहे हैं तो एक हमने यहां पर क्या क्या कर दिया उसको slash द्वारा h1 को close कर दिया ठीक है उसके बाद यहां पर हम क्या ले कहेंगे जो program हमां बना रहे हैं क्या है program find the length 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 of a string s-t-r-i-n-g ठीक है तो इस तरीके से कोई भी data के हम या name का या किसी भी data के अंदर का जो भी string लिखा है वो हम यहां पर चेक कर सकते हैं बिल्कुल proper तरीके से चीक है अब चलते हैं उसके आगे अभी हमने एक paragraph के लिए हमने सबसे पहले heading बना लिए जिससे हमारा program so class के नाम से तो demo है तो demo हमने यहां पर लिख लिए उसके बाद हम जो paragraph ले रहे हैं उसको यहां से हम क्या कर देते हैं पी को slash लगा के close कर दिया हमने paragraph ठीक है तो यहां तक तो सभी में करके आ रहे हैं फिर हमने यहां पर क्या ही java script यूज कर रहे हैं तो यहां पर हमें java script की जगह पर java script यूज करना पढ़ेगा s-e-r-i-p-t और java script को मैंने open किया है तो java script को मुझे close भी करना पड़ेगा तुरंत तो s-e-r-i-p-t तो java script को मैंने यहां से क्या कर लिए close कर लिए अब जो हमारा main function है वो java script के अंदर ही हमारा data चलेगा ठीक है तो यहां तक तो आपको clear point समझ में आ रहा होगा किस तरीके से हमारा data show करेगा तो इसको थोड़ा सा बड़ा कर लेते हैं ठीक है अब जो हमारा function है moment क्या है हमारा java script के अंदर काम करेगा किसकी लिए बना रहा है हम यह बना रहा है length मतलब character की किस्तिनी length होती है वो बता आगा तो सबसे पहले हम एक variable assign कर लेते हैं कैसा test क्योंकि test की जरूत पड़ेगी तो equal to लगाया invited में हमने यहां पर लखा semi-colon से उसको finish कर दिया तो यहां पर हमने मानके चलो कोई भी नाम दे दिया जैसे हमने अपना ही दे दिया dharmendra dharwin sing kushwa h तो इस तरीके से मैंने अपना नाम दे दिया यहां पर नाम देने के बाद यहां पर क्या करेगा यह हमारे character को सारा show करके और उसमें दिखाएगा कि कितने character बनाए हुए है then उसके साथ में include करेगा space को भी साथ में include करके रखेगा यह ठीक है यहां तक तो हो गया इसके एंडर करने के बाद फिर बैरिवल हमें एक और लेना है जो क्या बताएगा एस एल एन मतलब जो इस्ट्रिंग है उसकी लेंथ बताएगा तो हमने क्या रख लिया यहां पर इसकी सौट रख लिया एस माने string हो गया और ln मतला हो गया इसकी length ठीक है उसको हमने equal to रखा किस के साथ मैं test के साथ मैं क्योंकि test हम ले चुके है टेस्ट के साथ मैं क्या लेना है length यहां ठाकना spelling की बहुत यहां पर जरूरत है क्योंकि spelling आपने कहीं न कहीं थोड़ी भी गलत कर दी तो आपका पूरा data बेकर हो जाएगा उसके बाद enter करना है enter करने के बाद फिर हम किसका यूज कर रहे है जावा script तो जावा script में output के लिए हमें document की जरूरत होती है dot उसके साथ मैं फिर gate open करना है फिर उसके साथ मैं क्या लिखना है element लिखना है element लिखने के बाद फिर हमें क्या यूज करना है यहां पर capital B और small by और फिर I capital और D फिर यहाँ पर क्या करना है bracket close करना है shift के साथ और invited, open करना है shift के साथ और close करना है जिसमें हमने उपर कैसी class ली वो ही हमें यहाँ पर नीचे class show करके रखना है तो यहाँ तक तो आपको समझ में आ गया होगा अब यहाँ पर क्या करेंगे dot के साथ में इसको क्या जोड़ दिया जाएगा inner जो हमने output show करता है वो उसको जोड़ दिया किसके साथ में? s, t, m और l के साथ में जोड़ दिया equal to, किसको show करना है length को करना है, किसकी length को string के जो हमारे string function है उसी की length को हमें यहाँ पर show कराना है, तो s, t, r, i, n string होती है, तो हमने यहाँ पर क्या sort ले लिया, s, l, n तो यहाँ पर बोई लिया, s, l, n string, length ठीक है, उसके बाद हमने यह function को बिल्कुल close कर लिया, तो यह line हमारी यहाँ तक complete होगा, complete होने के इसको हमने क्या कर लिया, close कर लिया, ठीक है, close करने के बाद, यहाँ तक हमारा यह complete हो चुका है, ठीक है, अब हम देखते हैं, कि जो program हमने बनाया है, कि से purpose बनाया है सबसे पहले, कि कोई भी character की length बता देगा, यहाँ पे हम समझ में आ गया होगा इतनी चीज़ें, आप चलते हैं, nest किस तरीके से कारे कर रहेगा, इसको save कर लेते हैं फिर run करके आपके सामने, so करेंगे तो save करने के लिए सबसे पहले कहां जाते हैं, file के अंदर जाते हैं तो save करना है, कहां पे जाकर के इसको file के अंदर, file के अंदर जाएंगे फिर save में जाएंगे, पहले से जाते हैं, save s में save s में जाने के बाद ही, यहां पर left side में उपर दिख रहा होगा, desktop desktop को select कर लेना है, और यहां वा लिखा है file name, file name अपनी अंसार आप रख सकते हैं, मैं अपनी अंसार रखे हैं हुआ हूँ, पहले से फाइल मैंने बना के रखी है इसको, उसी में मैं save करते जा रहा हूँ सारे data को, ठीक है, धार के नाम से मैंने फाइल बनाई है, उसके साथ मैं किसके साथ मैं जोड़ दूँगा, dot html, क्योंकि हम javascript प्रेस्टीमेल पढ़ रहा है, तो क्या करेंगे, उसके साथ मैं include कर दिया, फिर जा करके यह आपको देख रहा है इदर, जो cursor मैं लेके जा रहा हूँ, माउस का, तो इसमें save बटन दिखाई दे रहा है, save बटन पर फिर किदार के नाम से बन किया गई, इस पर double click करेंगे, थोड़ा सा process लेगा, लेने के बाद यहाँ पर यह complete हो करके, यह process आ जाएगा, ठीक है, तो यहाँ तक तो आपको समझ में आ गया होगा, किस तरीके से यह कार करेगा, तो जैसे ही मैंने double click किया, double click करने के बाद देखेंगे, यह हमारा function यहाँ पर so हो जाएगा, तो अभी थोड़ा सा connected चला है, तो connected में थोड़ा सा time लेता है, क्योंकि programs run होगा, तभी आपका so करेगा, ठीक है, तो यह हो करेंगा, यहाँ पर programs run हो करके आ चुका है, आप देख लीजिए, यहाँ पर जो programs run होआ हो इस तरीकी से so कर रहा है, अभी यहाँ पर एक आपको ऊपर क्या देख रहा है, छोटी सी, blue lining की पटी सी देख रही है, उस पर right click करना है, right click करेंगे, left click करना है, allow content पर, ठीक है, इसके बाद फिर हमारा एक bonning security data आएगा, जो कहेगा, आप इसको use करना चाहते है, तो yes कीजिए, नहीं करना चाहते है, no करना है, तो हमें yes इसलिए करना है, क्योंकि यह program को हमें run करना है, तो हम यहाँ पर left click करेंगे mouse के दारा, तो यह हमारा, यहाँ तक पूरा program बनने के बाद हमारा answer भी आ चुका है, क्या लिखा है, find the length of a string, तो यह हमारी string आ रही है, वो कितना आ रहा है, 17 आ रही है, अब देख लेते हैं, इस program के अंदर हमने यह 17 लिखी थी, कि चो और लिखा था, इसको data के अंदर हमने क्या लिखा था, धर्में, string लिखा था, अब इसको जोड़ लेते हैं, कितना आ रहा है, एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नौ, दस, ठीक है, दस जी होगे, और एक space का 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, एक space इदर है, तो कही न कहीं, यह सारे data को आप include कर रहा हैं, वो space के साथ में पूरा लेता जलाया, अब मैंने इदर का भी space अटा दिया, यहां का भी space अटा दिया, अब देखते हैं, इसको save करके, क्या काम करे के बताएगा यह, अब यहां पर जैसे मैंने save button पर क्लिक किया, save पर हो गया, file save हो गई, save होने के बाद फिर जाएगे, हम अपने web browser पर जिसमें हम काम कर रहे थे, run करके, तो मैं run करूँगा, यहां से web browser में जा करके, और इसको run करके आपके सामने show करूँगा, जो changes किया है, changes करने के बाद 15 आपके character बचे, तो समझ में आगए आपको, किस तरीके से कोई भी data हो आपका, उसको data को किस तरीके से change कर सकते हैं, किसी भी data के अंदर, ठीक है, दुबारा एक बार और देख लीजिए, इसको कैसे तरीके से मैंने change किया, यहां पर, ठीक है, तो यहां पर क्या करना है, जो मैंने आपको test ball लिखा है, उसी के अंदर आपको data change करना है, सबसे पहले, तो यहां पर मैं यह चीज़ें हटा देता हूँ, कुछ चीज़ें अलग से लिख लेता है, जैसे मैंने लिखा, यहां पर मान के चलो, A, A, Apple मैं सब को पता है, कितनी character होते हैं, ठीक है, अच्छा, तो यहां पर 1, 2, 3, 4, 5 हैं, तो हमारा answer क्या आना चाहिए, जब save करने के बाद 5 आना चाहिए, तो मैंने यहां पर file को save किया, या control plus yes भी कर सकते हैं, keyword की साहिता से, shortcut की नहीं देखिए हैं, और यहां पर जाकर कि हम इसको program को run करते हैं, फिर आपके सामने सोगरते हैं, अभी तो 15 देखा रहा है, यह पीछे का देखा रहा है, अभी हम यहां पर करेंगे, तो हमारा कितना answer आना चाहिए, क्योंकि हमने Apple लिखा है, 5 आना चाहिए, तो जैसे ही मैंने run किया, run करने के बाद हमारा क्या आ रहा है, 5 आ रहा है, बिल्कुल सही answer आ चुका है हमारा, तो इस तरीके से कोई भी data होगा, उसको सही प्रॉपर तरीके से दिखाने की को कोशिश करेगा, program को run करने के बाद, एक बार और नज़ा दे देते हैं, जिससे आपको समझ में आएगा, जैसे मैंने apple लिखा, apple लिखने के बाद थोड़ा सा space दिया, space देने के बाद फिर मैंने control S कर दिया, अब एक character और बढ़े गया, बढ़ेगा किनी, space को भी count करता है, तो यहाँ पर जा करें के run करते हैं, run करने के बाद हम दिखाते हैं आपको क्या बता रहा रहा है, बल्कुल सही बता रहा है, आप इस में क्या किया, मैंने दूसरा यहाँ पर एक और मीनी लिख दी, किसकी, आंगे वाली value की, जैसे B, A, डवल L, वाल लिखा मैंने, और इसको Ctrl S की साहिता से मैंने सेव कर लिया, या फाइल में जाकर एक इसको सेव कर लेते हैं, सेव बटन के दौरा, अब यहाँ पर कितना आना चाहिए, सबसे पहले तो इसको टोटल अपन कर लेते हैं, अपने according, तो यहाँ पर कितना आ रहा, एक, दो, तीन, चार, पांच, और एक स्पेस का अच्छे, साथ, आठ, नो, दस आना चाहिए answer, तो जैसे यहाँ पर सेव करने के बाद देखेंगे, तो दस आ रहा है क्या नहीं आ रहा है, वह भी पता चलेगा, तो यहाँ से जाने के बाद, इस प्रोग्राम को रन करेंगे, रन करने के बाद, यहाँ पर हमारा data कितना आ रहा है, तो हमारा answer बिल्कुल सही आ रहा है, तो कहने का मतलब है, जो हमने प्रोग्राम बनाया है, किस की उपर बनाया, string of length, तो मतलब जो string function हम ले रहे हैं, जो string उसका data ले रहे हैं, string मतलब होता है, name बगरा, meaning बगरा, कुछ भी हो सकती है, मतलब आपका character से related होगा, उसको वो क्या दिखाएगा, यहाँ पर आपका string function के दुबारा, so कर देगा, ठीक है, आप number भी लिखेंगे, तब भी वो काम करेगा, कोई दिख्यत नहीं आएगा, but invited comma में लेना पड़ेगा, string function का मतलब होता है, कोई भी संख्या लिख रहे हैं, कुछ भी लिख रहे हैं, आपको invited comma में लिखेंगे, तो जहाँ से मैंने यह भटा दिया, जैसे मानने के चलो, आपको एक number दे देता हूँ, जैसे मैंने लिखा यहाँ पर, space दिया, पहले तो, मैंने लिखा five five, फिर space दे दिया, तो यह कितने आना चाहिए, कितने हैं, दो बार तो five लिखा, यह किदर यह space है, यह किदर यह space है, answer के आना चाहिए, अपना, चार आना चाहिए, आ रहा है, बिल्कुल सही आ रहा है, तो जरूरी नहीं आप, आपका invited कौमा में होगा, वो string कहलाता है, चाहिए मैं अंदर आप कुछ भी लिख सकते हैं, वो आपकी मर्दी है, कोई दिख्कित नहीं है, data आपका same रहेगा, अब जैसे कोई मैंने data लिखा मानगे, चलो कोई अलग, जैसे एक data मैंने लिखा यहां पर, cute, अब यह कितना character है, 1, 2, 3, 4 है, तो 4 में तो 4 ही रहेगा, पता नहीं चलेगा आपको, अब मैंने इसी के साथ में क्या लोड़ दिया, 91, cute, 91 जोड़ दिया, तो कितना हो गया, 4, 5, 6 हो गया, तो answer हमारा कितना आना चाहिए, 6 आना चाहिए, तो इस तरीके से data में आपका changes हो रहा है, automatically, समझ में आ रहा होगा आपको, तो इस प्रोग्राम में आपको समझ में आ गया, आज हमने इस क्लास में, 46, 40 नमबर की क्लास में आपको, जावा स्क्रिप्ट में आपको, क्या करके बताया, एक प्रोग्राम बनाया, जिसके अंदर हमने length, string के अंदर बताया, कि ये length क्या होती है, और किस तरीके से इसको use करते हैं, length आपका data को, character को numbering करके, आपके सामने so करता है, उसी को बोलते है, string length, ठीक है, और ये हमने आपके सामने प्रोग्राम बनाया, जिसकी साहता से आपके सामने ये प्रोग्राम so हो रहा है, समझ में आगया हुआ इतना बहुत है, आज के लिए कापी है, फिर मिलते है next वीडियो में, और ऐसी प्रोग्राम देखने के लिए बने रहा है हमारी YouTube चैनल पर, और इस चैनल को आपने subscribe नहीं किया है, तो प्लीज इसको subscribe कर लिजे, जिससे हमारी सारी वीडियो आपके पास सबसे पहले आते जाएंगे, इस वीडियो को लाइक और शेयर और शेयर सबसे जाना करना है, क्योंकि सबी को आना चाहिए ये programming language, फिर मिलतें नेस्ट वीडियो में जब तक के लिए जैहिन, थेंक यू, थेंक यू बरी मच्छ,